दोस्तों, अगस्त महीने की शुरुआत हो चुकी है तो चलिए जानते हैं कि अगस्त महीने में हम कटिंग के माध्यम से कौन-कौन से पौधे लगा सकते हैं। और इसमें शामिल होंगे हमारे कुछ सर्दियों वाले पौधे और कुछ अभी वाले पौधे जो कि अभी कुछ ही समय में मतलब इस मंथ की एंडिंग में ही खिल जाएँगे। इसीलिए वीडियो को पूरा देखें और हो सके तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जय श्री राधे दोस्तों, अगस्त महीने की आज है तीन तारीख और चलिए जानते हैं कि अगस्त महीने में हम कौन-कौन से पौधे कटिंग से लगा सकते हैं ताकि हमारा गार्डन कुछ इसी तरीके से इस मंथ में भी हरा भरा प्लस फूलों से भरा हुआ रहे। तो इस बार सबसे पहले हम उन पौधों की बात करेंगे जो कि एकदम न्यू न्यू वाले हैं, मतलब जिनके बारे में मैंने आपको पहले नहीं बताया है। जैसे कि सबसे पहले नंबर पे आता है हमारा ये मटके में लगा हुआ पौधा जो कि है गुलदाउदी का। तो गुलदाउदी को अभी लगाने का समय आ चुका है और इसे आप कटिंग से लगा सकते कुछ इस तरीके से आप छोटी-छोटी कटिंग्स को भी स्प्रेड कर सकते हैं अपने पूरे गार्डन में। और इसे लगाना किस तरीके से है, तो बस जो कटिंग वाला हिस्सा है उसके अराउंड जितनी भी पत्तियां हैं उनको आप कुछ इस तरीके से हटा दें और हटाने के बाद जो स्टेम बचती है उसे आप मिट्टी में कुछ इस तरीके से गड्ढा निकाल के डाल दें। और रही कटिंग, मैंने पत्ता निकालना, तो इस तरीके से लगाने के बाद मिट्टी प्रेस कर दे ताकि जब पानी वगैरह दे इंद्र देव आके तो ये कटिंग ज़्यादा हिले डुले ना। और इसी तरीके से दूसरी कटिंग भी लेंगे हम और इसे भी लगा देंगे हम अपने किसी भी पॉट में। अभी मेरे पास पॉट नहीं है बट पॉट्स में जगह ज़रूर है और इसीलिए गड्ढा निकाल के लगा दो इन सभी को। तो ये था पहला पौधा जिसे आप कटिंग से अभी लगा के अपने गार्डन को सुंदर प्लस फूलों से भर सकते हैं। दूसरे पौधे की बात करें तो वो है मैरीगोल्ड। वैसे तो ये मेरे गार्डन में ऑलरेडी काफ़ी मात्रा में फैला हुआ है, बट अगर इसे कटिंग से ग्रो किया जा सकता है क्यों ना इसकी कटिंग भी लगाई जाए और आप सबको भी दिखाई जाए। और इसे लगाना भी है बहुत ज़्यादा आसान, जस्ट कटिंग ली और कटिंग के अराउंड की पत्तियां हटाने के बाद इसे आप डुबो दें मिट्टी में कुछ इस तरीके से और ऊपर से थोड़ी सी मिट्टी प्रेस कर दें। हो गया डन। थर्ड नंबर पे दोस्तों ये जो आप ग्रीनिश ग्रीनिश देख रहे हैं फ्लावरिंग प्लांट, ये है हमारा डेयर बाल्सम का, जिसे हिंदी में गुलमेहंदी कहा जाता है। और अगर आपने इसे बीजों से ग्रो नहीं किया है तब भी चिंता वाली बात नहीं है, पड़ोसियों के घर एक बार जाइए और उनके पौधे के साइड वाले पोर्शन से थोड़ी सी इसकी शूटिंग निकाल के ले आइए और शूटिंग निकालने के बाद इसे लगा दीजिए अपने किसी भी पॉट में। और लगाने का तरीका कुछ इस तरीके का है, बस गड्ढा निकाला और कटिंग को लगा डाला।
तो इस तरीके से बिल्कुल झटपट तरीके में, बिल्कुल आसान तरीके से आप इसे अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। फोर्थ नंबर पे ये जो आप स्ट्रिंग्स वाला पौधा देख रहे हैं, जो कि है सेलोसिया का, जिसे हमारी देसी भाषा में कुक्कड़ फूल कहा जाता है, बहुत ही प्यारा सा पौधा है। तो इसे भी आप बिना झंझट के अगर आप ग्रो करना चाहते हैं तो वो तरीका है कटिंग के माध्यम से, और ये कटिंग से भी लग जाता है। ये है आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी। और लगाना किस तरीके से है, चलो मैं बता देती हूँ। जस्ट आप इस तरीके से इसकी एक शूटिंग अलग कर लीजिए, छोटी बड़ी जो भी आपको दिखती है। फिर किसी ऐसे पॉट का चुनाव कर लीजिए जिसकी जगह थोड़ी बहुत खाली है, और फिर एक उंगली की माध्यम <laughs> मतलब मदद से ही इसमें गड्ढा निकाल के कटिंग को उसके बीच में डाल के लगा दो, और इसकी रूट्स निकल आएँगी पूरे पाँच से छः दिन में, क्योंकि इसका एक्सपेरिमेंट मैं पहले कर चुकी हूँ। तो इस तरीके से आप इस कुक्कड़ फूल को भी ग्रो कर सकते हैं इस मौसम में। उसके बाद ये जो आप बड़े बड़े पत्तों वाला, हार्डी पत्तों वाला पौधा देख रहे हैं, ये है क्लांचोए का, और इसे भी अभी ग्रो करने का सही समय चल रहा है, क्योंकि ये पौधा आपको विंटर्स में बेशुमार सुंदर सुंदर से फूल देने वाला है। इसीलिए इसे अभी आप मल्टीप्लाई करना, मतलब इसे ज़्यादा मात्रा में बढ़ाना शुरू कर दो। इसकी भी इसके पौधे से एक आधी शूटिंग अलग करके फिर पत्तियों को एक एक करके हटा के लगाना शुरू कर, पत्तियों को नहीं कटिंग्स को। और ये इजीली कटिंग से ग्रो भी हो जाता है, और ग्रो करने के लिए किसी पॉट की ज़रूरत नहीं है, जस्ट पॉट के अराउंड थोड़े से स्पेस की ज़रूरत है। कुछ इस तरीके से आप इसे भी डुबो दें। बट इस बात का ध्यान रखिए कि मिट्टी ज़्यादा हार्डी ना हो, जैसे कि ये बहुत ज़्यादा हार्डी है। इसके अराउंड स्पेस देख लेते हैं, ये ठीक है, ये लो भाई हो गया काम। तो इस तरीके से आप क्लांचोई को भी मल्टीप्लाई करना शुरू कर दें, चाहे वो क्लांचोई किसी भी वैरायटी का है, इस वाली वैरायटी का है या फिर बड़े बड़े पत्तों वाली वैरायटी का है, आप सिंपली इस तरीके से इसे ग्रो कर सकते हैं। और जिन डियर सब्सक्राइबर ने पहले सीडम मैक्सिकम नहीं लगाया था वो अभी लगाना शुरू कर दें, क्योंकि ये भी आपको विंटर में रिजल्ट ज़रूर देगा और इसे लगाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। जस्ट आप इसकी एक कटिंग ले लें या फिर इसका कटा हुआ इतना सा हिस्सा ले लें, इसे मिट्टी में डुबो दें और ये इजीली लग भी जाएगा। अब इसके बाद बात करें तो आप ये जो बेल देख रहे हैं ये है टिकोमा की, तो इसे भी आप भाई लगा सकते हैं। कैसे, तो चलो ये बता देती हूँ। यहाँ पे देखिए अभी जाला सा बना हुआ है कटिंग का एकदम पौधे का, तो अभी इसके हर एक जगह पे पैर निकल चुके हैं इस तरीके से, जिनको आप रूट्स भी कह सकते हैं। तो बस दोस्तों जहाँ पे आपको रूट्स दिख रही हैं वहीं से इसके हिस्से को काट लीजिए और जितनी भी लेंथ आपको चाहिए इस बेल के उस हिसाब से ले लीजिए, और रूट्स के अराउंड जो आपकी पत्तियाँ दिख रही हैं इनको हटा दीजिए ताकि ये पत्तियाँ मिट्टी के टच में आने से कहीं ख़राब ना हो जाए। और एकदम इजी टू ग्रो ये वाइन है, इसे बहुत ही इजीली आप लगा सकते हैं और इसके फ्लावर्स बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं। और ये जो बेल है, ये काफ़ी ज़्यादा प्लेस कवर करती है, इसीलिए इसे मिट्टी वाले जगह पे मतलब ग्राउंड फ्लोर पे लगाने की कोशिश करें। गमले में लगाएँगे तो इसे सेपरेट गमला चाहिए, बट फ़िलहाल मैं आपको दिखा रही हूँ कि इस तरीके से आप इसे लगा सकते हैं। तो ये लग गई हमारी बेल। आपने जस्ट जो जड़ों वाला पोर्शन है उसे आपने मिट्टी में दबा देना है और बाकी बेल को इस तरीके से आप पौधे पे फैला दीजिए इसे सहारा देने के लिए। ये इसी पोजीशन में ग्रो होती रहेगी आगे आगे। तो इस तरीके से आप टिकोमा की बेल को भी ग्रो कर सकते हैं कटिंग से। और दोस्तों, अभी आप रियो प्लांट को भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये फ्लावरिंग तो नहीं करता, बट इसके पत्तियां ही देख के आपको आनंद सा तो आ ही रहा होगा। तो बस इसी आनंद को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए इसे अपने गार्डन में फैला दें। मैंने तो जस्ट इसकी कटिंग निकाली थी, बट रूट्स इसके साथ पता नहीं कहाँ से आ गई। और ये भी एकदम इजी टू ग्रो प्लांट है और एकदम ब्यूटीफुल प्लांट है, इसीलिए अगस्त महीने में इसे भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड ऑन करें। ऐड ऑन करने का तरीका मैं बता रही हूँ, जस्ट आप कटिंग वाले हिस्से को मिट्टी में डुबो दीजिए। मतलब आपका जो काम है ना वो सारा का सारा डुबोने पर ही डिपेंड है, बट डुबोना अच्छे से है, नहीं तो भाई पौधा ही डूब जाएगा आपका। तो ये लीजिए, रियो प्लांट भी हमारा यहाँ पे डन हो चुका है। और इसी के साथ बाकी जो पौधे बचते हैं, जो कि मैंने आपको पहले भी बताए हैं और अभी भी थोड़ा सा बताना चाहती हूँ, वो आप लगा सकते हैं। जैसे कि ये डाइंथस, डाइंथस को भी अभी आप अगस्त महीने में कटिंग से लगा सकते हैं। एकदम इजी टू ग्रो प्लांट है, जैसे बाकियों का बताया है सेम टू सेम वही मेथड है इसे भी उगाने का, और एकदम झटपट ये लग के आपके गार्डन को सुंदर भी बना देगा। और इसकी भी अलग-अलग वेराइटीज़ होती हैं, हाइब्रिड वाली भी हैं, देसी वाली भी हैं। जो भी आपका मन करता है वो इस बार आप ज़रूर लगाइए और अपने गार्डन को सुंदर बनाइए। और ये चिंता तो बिल्कुल ना करें कि छोटे पॉट में लगेगा कि बड़े पॉट में, ये हर प्रकार के पॉट में लग जाता है, इसीलिए बिना कुछ सोचे समझे जल्दी से इसे लगा दें। उसके बाद दोस्तों एक और पौधा यहाँ पे ऐड ऑन करना चाहूँगी, वो है हमारे डेलिया का। तो डेलिया का जो पौधा है ये भी अभी कटिंग से लग जाएगा, इसका भी सीज़न चला हुआ है, इसे भी लगा लो अपने गार्डन में, because सर्दियाँ आने वाली हैं थोड़े टाइम के बाद, तीन चार महीने का रह गया है, फिर ये भी बहुत अच्छे से खिलेगा, इसीलिए अभी इसे कटिंग से ग्रो करना शुरू कर दो। कटिंग से कैसे लगाएंगे चलो बताती। कल ही मैंने इस पौधे की अच्छे से कटिंग की थी, बट फिर भी दोबारा से थोड़ी सी कटिंग करके दिखा देती हूँ कि किस तरीके से लगा सकते हैं। जैसे कि ये थोड़ी छोटी सी कटिंग मैंने ले ली है, इसके अराउंड जो पत्तियां हैं वो हटा देंगे। पत्तियां हटाने के बाद ये जो कटिंग है इसे मिट्टी में हम डुबो देंगे।
और इसी के साथ हमारी डेलिया की कटिंग यहाँ पे लग चुकी है। तो इस तरीके से आप डेलिया को भी ग्रो कर सकते हैं अगस्त महीने में। और बाकी हॉली हॉक को आप बीजों से लगा सकते हैं, ये कटिंग से पता नहीं लगता है कि नहीं। बाकी बात करें पर्सलेन की तो पर्सलेन भी आपका अभी लग जाएगा अगस्त महीने में, ज़रूर लगाएँ। पर्पल हार्ट भी लग जाएगा, ये भी बहुत सुंदर लगता है छोटे छोटे मटकुओं में, तो इसे भी ज़रूर लगा लें। और गुलाब तो हमारे लग ही रहे हैं, इनको भी ज़रूर ऐड ऑन कर ले अपने गार्डन में। बेबी सनरोज़ को भी आप ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में अगस्त महीने में भी। तो फ़िलहाल दोस्तों मुझे यही पौधे दिख रहे हैं, बाकी आपके ज्ञान में हो थोड़े बहुत और पौधे मुझे भी बता दें कि मैं और नए पौधे कौन से ऐड कर सकती हूँ। बट फ़िलहाल जो मुझे दिखा, जो मैंने सोचा समझा, मैंने आप सबको बता दिया। तो पहले इन पौधों को लगा लीजिए जिन्होंने बिल्कुल भी नहीं लगाए हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो में आपको अगली अगली जानकारी मिलती रहेगी, इसीलिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और इसी के साथ हम मिलते हैं फिर आप सबको नेक्स्ट वीडियो में।